मानिय सरसे सिरी अशीश शर्माजी भाग लेंगे सवाबती महोदे धन्यवाद जो ये संकल्प मानिय मुख्यमंतरी जी ने रखा है मैं बिल्कुल पांच मिनटी लूँगा जो रखा है मैं इसके समर्थन में यहां खड़ा हुआ हूँ और मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा मैं सिर्फ एक दो मुद्दों के उपर ही ध्यान जो है मानिय मुख्यमंतरी जी का विशेश रूप मैं चाहूँगा कि वो रखे कि जिस तरह से ये आपदा हुई है और कई लोग भेगर भी हुए हैं कियों के मकान चले गए हैं और कई लोग लेकिन ऐसे भी हैं जो लेंडलेस हैं जिनके पास जमीन नहीं है पहले से भी नहीं है मेरे कहने का अभी पराह ये है कि जब डीसी के पास जाते हैं लोग कि हम लेंडलेस हैं apply करते हैं कि हमें भूमी दी जाए तो DC जो है वो पटवारी से report मांगते हैं कि इसके ये landless है कि नहीं है पटवारी report देते हैं कि अगर landless है तो उसको जमीन दे दी जाए लेकिन इसमें एक जो विशेश रूप से मैं आपको बताऊं कि जो जो भी apply करता है परिवार उसकी धरम पत्नी की भी जो भूमी है उसके जो परिवार की उसके फादर की उसको भी देखा जाता है कि उसके फादर के पास वो जगा है की नहीं है मैं ये चाहता हूँ कि वो जो relaxation है कृपा करके क्योंकि कोई भी अगर हमारी बहन शादी करके दूसरे घर में जाती है और वो एक गरीब परिवार में समने परिवार में जारी है और उसका पती अपलाए कर रहा है जमीन के लिए और उसके पास अलरेडी वहां पे उसके पर जो जहां से वो आई है वहां पे क्योंकि हिमाचल में या हमारे देश में जब भी अपने ससुरा चली जाती है बेटियां तो जो लैंड है अपने भाई के नाम पे या पती के अपने पिता जी के नाम पे उसको छोड़ दिये जाता है तो कई दफा जो ये कंडिशन की वज़े से कई ऐसे परिवार हैं जिनका वो जो लैंड है वो उनको नहीं मिल पा रही है तो मेरी विंती ह कि इस कंडिशन में रिलेक्शेशन दी जाए कि जो इनसान अपलाई कर रहा है भूमी के लिए चार मरले के लिए या छे मरले के लिए तो उसको जो है वो भूमी दी जाए ना कि उसके पतनी के परिवार की भूमी भी देखी जाए कि उसके पास है कि नहीं है क्योंकि इससे कई में हाला की उतना नुकसान नहीं हुआ है लेकिन अपने जिले में दो विधानसवक शेत्रों में माने मुख्यमिंतरी जी ने दौरा किया बड़सर में सुजानपुर में काफी नुकसान हुआ वहाँ पे जीरो ग्राउंड पे गए और जो भी अधिकारियों को आदेश थे इन सबने बोला विचार रखे और मैं समझता हूं ज्यादा बोलना भी उसके लिए उचित नहीं है क्योंकि माने मंतरी जी ने भी इसके उपर बियान दिया लेकिन क्योंकि मैं भी इस इक शेत्र से मेरा भी कारोबार जुड़ा हुआ है मैंने अल्रेडी ये डिकलेर कियु ही है ग्रुपर की जनता ने चुना है तो हमिरपुर की जनता को पता है कि इसका क्या कारोबार है तो मुझे कोई चुपाने की जरूरत नहीं है और जो भी माने मुक्या मंतरी जी ने डिसीजन भी लिया है मैं ये समझता हूँ कि जाहे वो क्रेशर बंद का है अगर बंद किये हैं तो मुझे ये लगता है कि ये बड़िया से बड़िया पॉलिसी लेके आने वाले हैं जिससे की माइनिंग जो रेवन्यू लॉस हो रहा है वो कम किया जाए और जो इल्लीगल माइनिंग है उसको रुक की जाए मैं ये समझता हूँ कि लोगों में माइनिंग के प्रती जो है वो बिलकुल गलत धारना भी एक फैल गई है कि माइनिंग है माइनिंग माफिया है जब आप चुनाब के लिए खड़े होते हैं और विशेश रूप में मैं समझू हमारे जैसे जो भी यहां पे जितन पता होता है कि किसका क्या चरितर है किसका क्या कारोबार है और शायद अगर वो बोट डालता है तो इस धारना से डालता है कि मैं एक अच्छे कैंडिडेट को बोट डाल रहा हूं ताकि वो यहां पे मुद्दे रखे और जो किशित्र की समस्याएं हैं उनको माने मुख्यम मुख्यमंत्री और सरकार के समक्ष रखे तो एक तो ये जो धारणा माइनिंग के प्रती चली है ये नहीं होनी चाहिए और जो भी पॉलिसी लाए जाएगी मैं समझता हूँ माने मुख्यमंत्री जी बीर भूमी हम इरपूर से हैं और ये सक्षम हैं स्ट्रिक्ट डिसीजन ल हैं और मैं समझता हूँ इस इस बार भी जो जो भी चाहिए वो आपदा कक्षेतर अगर आप देखेंगे दिन रात सरकार जुटी हुई है माने मंत्री हमारे करनल धनीराम शांडिल जी भी हमेरपूर आए मेरे विदान सबक्षेतर में गए और इन्होंने भी जाके वहां प तीन चार मिनट लिए हैं आपसे बहुत बहुत आपका धन्यवाद और अभार करता हूँ